एलो दोस्तों, आज हम आपको शीव अगवान की छोटी सी कहानी बताने जा रहे हैं भोला स्वभा होने के कारण भगवान शीव को भोले नात कहा जाता है क्योंकि वो अपने भक्तू पर हमेशा कृपा दिखाते हैं और कस्टो सी मुक्ति दे देते हैं त्रिदेवों में भगवान शीव सबसे बड़े हैं और स्रिस्टी को श्रंतुलन बनाए रखने की उनकी अहम भूमिका है त्रिदेवों में ब्रमभा जीने स्रिस्टी की रचना की है और भगवान बेशनो उसको संचालन करते हैं और भगवान शीव शहार है भगवान शीव को जिस तरह अपने भोलेपन की कारव जाना जाता है उसी तरह क्रोध के लिए भी उनको नाम बिख्यात है भगवान शीव क्रोध में आते हैं तो देवताओं पर भी प्रहार करने से नहीं चुकते और उनके क्रोध को सांथ करना बहुत मुस्किल हो जाता है कई कथाए मिलती है कि भगवान शीव ने क्रोध में आकर ना किवल अपने पुत्र गनेश का शर काटा है बल्कि इनके अलावा भी और लोगों और दिवताओं का सर काट चुके हैं य्दिए पर वाजिए पर प्रट वाजित सब्सक्राइब शेयर और लागों